गुर्माने अवरिवन आज इस वीडियो में मैं क्लास 9 के 2nd chapter की 2.5 exercise जो की 2nd chapter polynomial की 2.5 exercise का first question जो है Use suitable identity to find the following product identity मैंने already वीडियो में एक पहले वीडियो अप्लोड करके उसमें discuss कर रखे हैं यहाँ आप NCID books में दे सकते हैं दे रखी हैं इसकी exercise से पहले दे रखी है एक तो यह दे रखी है page number 44 पर दे रखी है 4 page number 46 पर भी दे रखी है ठीक है और page number 47 पर भी identity दे रखी है यह कैसे करना है ठीक है use suitable identity to find the following product तो question x plus 4 x plus 10 है ठीक है तो हमने एक एडिनटी पढ़ी है x plus a x plus b क्या है और तो यह question दे रखा है यह P P P P हमारा क्या है ठीक है ख्लोजण होगया अब एक्समारा क्या है फिर से एक्सस deficit x copy होगया तो फिर हमारा किया है यहां पर देखिया दिखे आगा थी समझा जो कि आपको कैसी यूज करनी है इसलिए मैंने इसलिए ओपर 5 पैंसिते लिखा हुआ अब इसको हम का identity पहले यूज़ होके हमने question solve कर लिया next वीडियो में next part जी नीचे लिखा ये explain करूँगा ये same ही है और बस इसमें minus sign आ रखा जो बच्चों को बहुत confuse करता है इसके बारे में मैं समझाऊंगा ठीक है तब तक के लिए bye bye वीडियो को like करें comment करें और चैनल को subscribe करने के लिए वीडियो के आखरी में goal आइकन आएगा उसके आप क्लिक करके आपको subscribe कर सकते हैं और left side पे rectangle column आएगा जिसमें आप क्लिक करके next part दे सकते हैं उसका link में दूँगा आपको तब तब के लिए bye bye